नमस्कार मित्रो मुफ्त के उचा चैनल में आप सभी लोगों का स्वागत है अब आज एक विशेश विशे को ले करके आया हूं अब एक नए नए जो खुलासे हो रहे हैं उसके वारे में है इसमें एक बात कहना चाहूंगा कि जो मुख्य बात है सूत्र है वो ये है कि आप दवाई खाने से एलो पैथिक दवा खाने से आप जिन्दा नहीं है आश्चर की बात ये है कि दवा खाके भी आप जिन्दा है ये बात है दवा खाके जिन्दा नहीं है कोई भी ये दवा नहीं हो भी तो भी जिन्दा रहेंगे लेकिन आश्चर की बात ये है कि ये साजनी ही तो मैं लेने वाला हूं और इसी विश्य कुछ मैं बताना से प्रही कि यह जो दवाईयां होती हैं सिस्टम क्या होता है कि पहले क्लीकल ट्रायल होते हैं क्ली इंकन क्या होता है कि अपने अनुमान के आधार पर कोई केमिकल अड़ा कोई बनाए जाती है कोई वाइरस को ले करके कोई कुछ ले करके वैक्सिन बनाई जाती है तो उसपर feik ट्राइल होता है कभी कभी के लाओं करें लेकिन आज तक विश्व में कोई भी ऐसा जानवर नहीं मिला जो कि बीमारियों से ग्रसित हो कीवल एक मनुष्य को छोड़ करके मनुष्य ही एक ऐसा जानवर है जो कि सबसे जियुद बीमार होता है और बाकि किसी भी जानवर में इतनी बीमारिया ना हें मिले गाला एक आधेंग degradation कोलेस्टरल नहीं होता सांस की बीमारी नहीं होती घर भी दिक है फ्क् timest जानवरों को जीवों को मैं बताना चाहूंगा कि यह भीवार क्यों नहीं है। सबसे बड़ी बात है जबसे स्रिष्टी का संचालन सुरू हुआ है जबसे यह जीव उत्पन हुए हैं तब से जो उनके नियम निर्धारित किये गए थे जो प्रकृतिने उनके नियम निرधारित किये कि वे कभी भी बीमार नहीं पड़ते हैं और उनको कोई बीमारी नहीं होती क्योंकि उनका वो अपने नियम जो जीव वेजिटेरियन है वो वेजिटेरियन ही है जो जीव खाएगा शिकार करके तो उसके शरीर के सारे सिस्टम ऐसे हैं जो मांस को डाइजेस्ट कर सकें कि उसी हिसाब के दाथ होते हैं अब थोड़ा अंतर बताना चाहूंगा कि जो शाका अरी जीव होता उसके जबड़े ऐसे ऐसे चलते गाय जब तो एक इसे ऐसे लेकिन जो मानसा हारी होता है उसका जबरा सीधा चलता है यह से जालए लेकिन। तो मनुष मैं जीवों की बात कर रहा था तो जीव जो जिस सिस्टम में बनाए गए हैं प्रकृति में एक बहुत बड़ा सूत रिये हैं कि प्रकृति ने सब को जीवित रखने के लिए कहीं भी कोई भी गलती नहीं की है कि उसको इस गलती से कोई समस्या जैसे मांसा हारी जीव है तो उसको सारे इन्नमों मांस मांस को डाय्जेस्ट करने को इसको कैसे पचाना क्या उसको खाने क बद कितनी देर सोना कितनी नीद लेना है शेंग सब्साइव secondo श्याव मतलब मनूष्य है और सिस्टम अच्छा होने के कारण उसमें क्या होता है कि यह अपने सिस्टम के दायरे मनुष्य एक ऐसा मूर्ख जीव Jeśli मैं जो कि सबसे ज़्यादा दूमार पढ़ता है अब मैं आपसे एक बात पूछना चाहूंगा कि जब यह जीवinek नहीं पढ़ते हैं और इश्वर कहते हैं कि जो सबसे सरवुत्तम कrti हमारी सिर्ष्टी में है वो मनुष्य सबसे अच्छी है तो जब सबसे अच्छी म कrti मनुष्य की है तो मनुष्य बीमार क्यों है कारण सिर्फ और सिर्फ यह है उसके स्वैम के द्वारा की हुई मात्र गलतियां पस दूसरी कोई नहीं जब कभी-कभी हम किसी का ट्रीटिमेंट करते तो उनका पहले पूरा व्योरा लेते हैं कि तुम सुबह उठके क्या करते हो साम तक क्या करते हो क्या खाना पसंद करते हो कि समय क्या खाते हो क्या नहीं खाते हो कैसे खाते हो किस सिस्टम से खाते हो सारा जब व्योरा लेता हूँ तो उसमें कई न कई फाल्ट होती जरूर है क्योंकि यदि आप बीमार हो तो फाल्ट जरूर है फाल्ट है तब आप बीमार हो बीमार हो करके आप फाल्ट नहीं करते पहले फाल्ट करते तब बीमार पड़ते तो उस फाल्ट को ठीक कर देता हूं तो बहुत से लगबग 90% लो मनुष्य सबसे यदा पीमार क्यों है वो अपनी गलती से अब उस गलती में कुछ विदेशियों ने इसमें धंदे अपनाई कि भीमार है जैसे एक इस पष्ट जाने दो अमेरिका ने एक कंपनी है नाम क्या लेना कोई भगवान का नाम हो तो लिया जाए सबसे बड़े पैश है कितर वानल मेंस्टमेंट होती है कमाता है फैसे तो यह क्या है कि यह वैक सीन पर खोज करते हैं सब्सक्राइब सेचेशन들 करना लुख तो किस विङ्ए को करना पड़ता है इस त्मकैंते कर दो हमें किस विषय की दबा है साहब बीमारी कि यह है आच्छा है तो उसका ट्रायल किया जाता है। ट्रायल करने में क्या करते हैं कि एक बात पक्की होती है कि एक मिस quan होता है, एक प्लस quan होता है, एक माइनस 모ट होता है। किसी को दवा लग जाती किसी को लगती किसी को नहीं लगती तो जादा तरह लोप है थे कि दवाईयां जितनी भी हैं वे मात्र 25% किसी किसी पर असर कर जाती अब उनको रिकॉर्ड दिखाना होता है कि हमने यह ट्रायल में इतना यह लाब हुआ हमारी यह दवाई का हैं तो फियर विवेश बड copper ले-ड करा देते कि आप उसमें च्रायल के में हूता है सब कुछ हो नहीं के की मतात कि जो माइनस होते हैं उनको रिकॉर्ड से हठा दिये जाते हैं और रिकॉर्ड से अपाद जो प्लस पॉइंट होते उनको ले लिया जाता है और फिर वो जब जब यह देखा जाता कि यहां ठीग है तो उसको पेटेंट देती है पेटेंट देने के है तो दो-चार सालबाद जब उसका साइड अभेक्ट आता है तब उसमें फिर एक धांड की ढuds दवासी साइड फेक्ट हुआ जर्बहसी ये तो फिर उसमें जांग कर की किक पिर उसको लीगल्य है बेहन करामे जाती है तो ये बरने मतलव है मार्केट में आने से लेके और लीगली पूरता बंद होने में लगबग 15 साल का समय लग जाता है और तब तक कोई भी कमपणी अपना धंदा बहुत आसानी से कर लेती है अब यह जो कमपणी धंदा बड़े आसानी से तब तक कर लेती लेकिन 15 साल हो जाने के बाद उसने तक यह है कि दूद कीति पूरा घी निकाल लिया है अब कुछ नहीं है केवल खाली पानी बचाहे अब बंद हो जाए तो उतने में उसका धंदा भी हो जाता लेकिन जब तक ट्राइल होता है जब तक बैन होती है तब तक सैकड़ों सैकड़ों क्यों कहें करोड़ों में लोग effective होते हैं और effective होने से फिर क्या होता है उन्हाने side effect देखी जाते हैं और side effect देखने एक बात फिर बंद करी जाती हैं तो ये system चलता अब एक बात कहना चाहूँगा कि अगर जो प्रतेक दवा के plus और minus दोनों result हर एक दवा की बात करना हूँ दुनिया में जो भी tablet के नाम से आ रहा प्रतेक दवा का आगा जो plus minus दोनों point record में रखे जाते तो आज विश्व में एक भी tablet का कोई brand नाम नहीं होता कोई भी दवाई चाहे वो इंडियान हो चाहे अमेरिकन हो कहीं की भी हो वो कोई दवा नहीं आती बहुत सारे try किये गए जैसे कि आपको बताते पल्त पोलियो महा भी यान यह वैक्सीन बना तो उसमें क्या होता था कि पोलियो से जिस वायरस से पोलियो होता था तो उस वायरस को मारने के जिए उसी वायरस को पहले डाला जाता है वैक्सीन का मात्र यह मतलब होता जैसे कि आज कोरोना वायरस सक्सेज नहीं हो रहा वायरस का वैक्सीन सक् है कि वह हर च्छन अपने रूप को बदल देता है जिसे कि आज बहुत में ही देखो गुजरात में को予 टाइप का कोरोना वाइरस है माराश्ट में को यह टाइप का यूपी में को यह टाइप का जोड़ा जगह हैं अलग अलग प्रकार का उता है हमेशा यह अपने रूप को बदलता रहता तो जैसे ही कोई वैक्सीन बनी तो उसने रूप बदल दिया वैक्सीन बेकार तो इसी लिए आप देख रहे हैं तब से लेके अब तक कि कोई भी वैक्सीन अभी तक सक्सिज नहीं हुई है जो ही बना के तयार करें सो यह रूप वीडियो में चर्चा करूंगा कैसे है कैसे ने महाराष्ट के पास प्रमाण आ चुके हैं महाराष्ट सरका उद्धव ठाकरिक पास इसके प्रमाण आ चुके हैं इसकी चर्चा में बाद में करूंगा तो यह जो होता है तो इसका यह प्रोसेस होता है तो इस प्रोसेस के हजारों लोगों की जिन्विगी खराब हो जाती जैसे कि एक गर्ब निरोधक गोली एक ट्रायल में भारत में कॉंग्रेस सरकार थी और अमेरिकन कंपनी ने बनाई तो फ्री में भारत सरकार ने उसको लुटवाई बटवाई लुटवाई परिडाम क्या निकला उस गोलियों को खा करके लाखों की संख्या में माता हें बाज हो गए पर्मानेंट क्योंकि उसका सिश्क्तम क्या होता है जिशीज को ब्लॉक करता Mogra कोई चीज यदी उठे उसको तुरंद दबादौ तो पिर उठे तुरंद दबादौ तो क्या होता ओब दिता है कि फिर उठना बंद कि तो dalभी जैसे कि कई अभूला बंद कर देता है तो उसकी उगलियां जाम हो जाती क्योंकि उसे काम नहीं लिया गया तो अब समें और और होता जैसे कि डिप्रेशन में आदमी कब चला जाता है क्योंकि खुशी और दुख के दोनों के अलग-अलग हर्मोन होते हैं जो ज्यादा दिन दुखी रहता है तो उसके दुख के आर्मोन सक्रिय हो जाते हैं और फिर वो धीरे-दीरे जब उसी पर रहने लग जाता तो खुशी के आर्मोन बनते ही नहीं है कि हमारी इसको जलूरत ही रहे तो कायव फालतों में शरीर उसको प्रोडूर्य नहीं करता तो खुश नहीं हो फिरो डिप्रेशन की उसमें कर तो चार महिना दो चार खुब चला वे एक टाइम पर तो यह जब चला तो उसमें क्या खिलाए गई तो उससे फिर वो बच्चा पैदा करने की छमता ही माताओं में खतम हो गई और भयंकर साइड एफेक्ट देखे गए पोलियों में भी पहले बहुत पोलियों का चला था पोलियों में देखा गया कि जो अच्छे बहले बच्चे थे पोलियों की दवा लेने के बाद ही सबसे ज़्यादा उनका दर बढ़ा बीमार होने का अब इंसुलिन भी ऐसे दिया जाता उपर से इंसुलिन देखो इंसुलिन का प्रोसेस बता दें इंसुलिन का प्रोसेस यह होता है हमारे सब्सक्राइब से शरीड में इंसुलिन बनाता है बीटय से बीट misconception प्रयाज के अंदर होता है और जिस समय बीटय सेल बना देता है तो प्रयाज क्या करती है कि उसको ब्लड में धक्का देके पहुंचा देते और उससे कहते कि तुम घूमों और उस इंसुलिन का काम हो था जो हमारी सुगर होती वो सेल्फ तक पहुंचा है यह उसका काम होता है लेकिन जब थोड़ी सी कम पड़ गई तो डॉक्टर ने उपर से देनी शुरू कर दी तो में आपने प्रोडक्शन को कम अधार्यशा करता रेता है तो प्रोडक्शन को कम जादा करने के छक्र में जब ऊपर से इंसूलिन लिया गया गया कि इस Czechynadya के इंसुलिन की मात्रा ज्यादा है शरीर में तो आप इंसुलिन को कम बनाओ फिर देरे देरे जब यही सिस्टम चला तो फिर बीटा सेल निश्क्रिय हो गया तो जब निश्क्रिय हो जाता है तब इसको क्या करते हैं कि फिर वो बगायर इंसुलिन लिए वो रही नहीं पाता है क्योंकि उ उसके पावर को बढ़ादो तो इंसुलिन की आवश्चिकता नहीं तो इसके लिए सिस्टम होता है तो इंसुलिन छोड़ने का तो इसको छुड़वाया जाता आयूरुवेद में इसका हेलाज होता है तो इसलिए ये सारी चीज चल रही है इस प्रकार से तो कहने का मतलब यह है यदि आप अपने बच्चों को बालक बच्चों को परिवार को अच्छी जिन्दिगी देना चाह रहे हो इसके बारे मैं थोड़ा बता दें कैंसर का इलाज है अगर जो किसी भी व्यक्ति को कैंसर हो गया हो अगर जो वो इलाज ना करवाए तो साथ आठ साल आराम ते वो जी जाएगा जब हाई लेवल पर पहुंच जाएगा तो साथ आठ साल आराम से जी जाएगा लेकिन अगर जो उसका इलाज करवा दिया गया तो फिर वही कैंसर का रोगी साल बरे के अंदर मर जाते हैं हमारे रिष्टेदारी में दो उदारण ऐसे कि खुद हैं इलाज कराने पर जल्दी मरते हैं इलाज ना कराने पर कि देड में मरते हैं लेकिन उसी यदिवी कैंसर के इलाज को यदि हम और वैद शिस्टम से करेंगे तो उसमें फिर पूरी जिंड़ी है सकता है क्योंकि वो जो कैंसर के सेल मर रहे थे तो कैंसर का विस्तार से वीडियो पड़ा नीचे देख लो तो कैंसर किस प्रकार होता उसका क्या प्रोसेस होता है क्या उसका मतलब कैंसर आखिर होता क्या इस सारे विशह में मैंने बता रखे हैं तो कहने का मतलब यह है कि जब जिब treatment हो जाता है तब कैंसर का रोगी नहीं जी पाता है और जब उसका treatment नहीं होता तो ज़्यादा दिन जीता है और उसका और वेद से treatment हो तो पूरी जिनिदधी जीता है कहने का मतलब जितनी भी दवाईया है यह सब केवल क्लीनिकल ट्रायल पहेचलती हैशरी違 का एक सिस्टम क्या होता है जैसे कि आपको बता दें जैसे की कम्टूटर रिपेरिंगर dug उपने क drip grave आती थी कम्टूटर में और भी तमानों आती थी विंडू तो इसमें एकड्राइवर अलग से डाना पढ़ता था तो आवाज नहीं हाती परपजद्राइवर है जो कि हमारा ब्रेन में सब कुछ सेट होता है ब्रेन को इसinkles का सिगनल मिलता है तब चीज कब के लिए एक अलग है जो एंपे ब्रेन को सिगनल देता है कि इसमय सुगर ज्यादा हो गई है तो क्या होता है कि सुगर को फिर वो थोड़े से इकठे कर लेता है ज्यादा है तो उसको साइड में रख लो और जब जैसे कि सुबह साम को भोजन किया आप सो गए और रात भर सोते रहे वागा जो तुम्हें माल लो रात भरे में उसकी सारी बलड की सुगर कंजियू हो गई तो फिर क्या होता है कि जो उसने स्टोर कर रखी है तो वो सुगर को तुरंत ब्रेंड सिगनल देता कि उसे रिलीज करो और सेलों तक उसे पहुंचाओ तो वो फिर अपने लेना देना अपना गोर passar तो इस प्रकार से ड्राइवर पड़ेंधा में नेकिनी जो द्राइवर कोई खराब करती यह जिसे कि इनसुलिन लने से हमारा बीटा सेलक मजोर कर देती हैas कोई भी समस्य आए तो यह जो ड्राइवर को जब अमारा खराब कर दिया जाता है तो फिर अमारा ड्राइवर शरीर अनकंट्रॉल्ड होता है जिसे कि ड्राइवर है गारी चलाता है उसमें एक क्लच एक ब्रेक और एक एक्सिलेटर होता है अब उस ड्राइवर को एक एची जाती हो या फिर वो ब्रेक ही लगा ना आता हो या केवल उसको कलच ही लेना आता हो आप्ष समझ सकते हैं तो कीरत अब होने वाला है तो वही यह जो तबाईयां होती हैं यह सरफ वही करती हैं बाकि धूसरा इनके पास कोई इलाज नहीं होता है तो यह इंग्वर होता है इससी लिए आपको एक और बात है तो इतनी है कि मुझे टाइम देख करके पता लग रहा दीस मिनट से ज्यादा की हो गई है बात है इतनी है जिसको मैं कुछ कह नहीं सकता हूँ इसी लिए आप लोग देख लेना कोई भी वैक्सीन एक टंपरेरी समय के लिए आकर खतम हो जाती क्यों क्यों खतम हो जाती क्योंकि वो यथार्थ में वो प्योगी है ही नहीं जो ही उसको दी ठीक है इसके बाद जो ही साइड एफेक्ट की डिपोर्टिंग हो इसे बंद कर देते हैं लेकिन आयूरवेद सदियों से चला रहा वाज तक इसको कभी बैन नहीं किया गया अगर जो आ अब मैं दूसरी बार बता दें यह जो आयूरवेदिक जितनी भी दवाईयां है यह ड्राइवर को ही मजबूत करते हैं और ड्राइवर जिसका मजबूत होगा तो प्रॉपर काम करेगा प्रॉपर काम करेगा तो कोई भी वाइरस अटैक नहीं करें अगर मालो कर भी दिया तो जो ड्राइवर पड़ा उसको सब पता है कि कौन हमारा मित्र है कौन शत्रु है डई पी करके जो हमें वाइरस मिलता है वो हमारा मित्र है डाइजेश्ट होता है और जो अन्य वाइरस होते हैं वो हमारे लिए हानिकारक शरीर को सब पता होता है तो फिर वो क्या करता है क ड्राइवर खराब हो जाता खतम हो जाता इसलिए सबसे ज़्यादा समस्या आती है इसलिए जिन्दा रहें